Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के लुई इंस्टीट्यूट में एक रिपोर्ट पब्लिश किया है और इस रिपोर्ट के अनुसार इंडिया दुनिया का थर्ड पावरफुल कंट्री है। अब ये क्वेश्चन जो अराइज होता है कि भाई इंडिया तो दुनिया का थर्ड हो गया, तब रशिया या फिर जापान ये लोग कहाँ गया, क्योंकि हम लोग को पता है पहले इन लोगों को सुपर पावर भी कहा जाता था एक टाइम में, बट प्रेजेंटली इंडिया इन लोगों से आगे निकल गया है और प्रेजेंटली इंडिया दुनिया में थर्ड रैंक जो है वो होल्ड करता है। तो ये सब सुनने के बाद पहला जो क्वेश्चन अराइज होता है कि भाई ये लुई इंस्टीट्यूट जो है ऑस्ट्रेलिया का, ये एग्जैक्टली क्या है, या फिर इन लोग के पास जो रिपोर्ट ये लोग पब्लिश किया है इसका क्या मतलब कैसे लोग रैंकिंग किया है, ये सारा डिटेल्स एक बार चलिए हम लोग देखते हैं कि ये लुई इंस्टीट्यूट एग्जैक्टली क्या है। लुई इंस्टीट्यूट ऑस्ट्रेलिया बेस्ड एक थिंक टैंक है जो 2003 में फ्रैंक लुई के द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था। अब ये जो इंस्टीट्यूट है ये दुनिया भर का जो डेटा है उसको देखता है, उसके बाद वो लोग अपने तरफ से ये डेटा को एग्जामिन करते हैं और यही सारा एग्जामिनेशन के बाद वो लोग अपने तरफ से डिफरेंट टाइप ऑफ जो रिपोर्ट्स है वो पब्लिश करते हैं। अगर हम लोग प्रेजेंटली जो इंडेक्स आया है इसको देखें तो हर साल लुई इंस्टीट्यूट अपने तरफ से डिफरेंट कंट्रीज का जो एग्जैक्ट पोजीशन है कि किसके पास कितना पावर है उसको देख के वो लोग अपने तरफ से ये जो रिपोर्ट है वो पब्लिश करता है। तो इस बार जो हुआ इंडिया जो है नंबर थर्ड पे आ गया कि दुनिया में अगर पावरफुल जो कंट्री है उनमें इंडिया का जो पोजीशन अभी आ गया है उसको हम लोग अगर देखें वो है थर्ड पोजीशन, मतलब इंडिया से पहले भी दो है। अब वो दो कौन है? तो लुई इंस्टीट्यूट अपना जो इंडेक्स है इसमें तीन कैटेगरी में दुनिया के सारे कंट्री को डिवाइड किया था। पहला जो है वो है सुपर पावर, जिसमें सबसे बड़ा जो सुपर पावर है वो है आपका यूएस और उसके बाद जो है वो है चाइना। अब दूसरा जो कैटेगरी है वो है आपका मिडिल पावर, जो शुरू होता है इंडिया से, मतलब अगर टोटल रैंकिंग में देखा जाए इंडिया नंबर थ्री में है। और जो थर्ड पार्ट है वो है आपका माइनर पावर, जिसमें डिफरेंट टाइप ऑफ कंट्रीज जैसे कि अगर आप बांग्लादेश को ले ले या फिर नेपाल को ले ले वो लोग आते हैं। तो ये सारा कंट्री का जितना भी डेटा है, डिफरेंट टाइप ऑफ डेटा, जिसमें अगर आप देखें तो कंट्री का इकोनॉमिक कंडीशन कैसा है, कंट्री कितना स्टेबल है, कंट्री कैसे अपना इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को हैंडल करता है, on the other side country के पास कितना रिसोर्सेस है, वो फ्यूचर में क्या क्या प्रोजेक्ट कर रहा है जिसके वजह से वो अपना जो रिसोर्सेस है वो कम्प्लीटली अच्छी तरह से यूज़ कर पाए। तो ऐसा बहुत सारा की पॉइंट्स है जिसको लेके लुई इंस्टीट्यूट अपने तरफ से ये जो डेटा है ये पब्लिश करता है। तो ये सब सुनने के बाद आपको लग ही सकता है कि भाई वो तो हम लोग समझ गए, चलो लुई इंस्टीट्यूट ने अपने तरफ से एक बहुत ही अच्छा डेटा निकाला है। ऑन the other side अगर देखा जाए, ये सिर्फ क्यों बोल रहे हैं कि भाई दो ही सुपर पावर है, ऑन the other side अगर आप देखें इंडिया को ये लोग सेकंड सेगमेंट में डाल दिया। तो लुई इंस्टीट्यूट का जो डेटा है उसमें वो लोग कुछ कैटेगरी में डिवाइड किया जाए। तो जैसे मैंने आपको कहा इन लोग का जो टोटल इंडेक्स है ये थ्री पार्ट में डिवाइड है। पहला जो है वो आपका सुपर पावर जिसमें सिर्फ यूएस और चाइना है, बीच में आता है मिडिल पावर। अब मिडिल पावर जो है, अगर मिडिल पावर में आप देखें तो ये सारा कंट्री को एक एक करके रैंकिंग दिया है, डिफरेंट टाइप ऑफ जो पॉइंट्स है, डिफरेंट टाइप ऑफ जो, जैसे मैंने आपको जो सारा पॉइंट्स बताया उसके अनुसार ये लोग कंट्री को पॉइंट दिया है और वही पॉइंट के अनुसार कंट्री को रैंकिंग हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि मिडिल पावर में अगर जो भी कंट्रीज है सबका एक तरह से या फिर सबका एक ही पावर है। मिडिल पावर में जितना सारा भी कंट्रीज है हर कोई इक्वल नहीं है। ये बस ये लोग अपने जो कैलकुलेशन है उसको अच्छी तरह से समझने के लिए हो सकता है कि ये लोग तीन पार्ट में डिवाइड किया है। अगर हम लोग ओवरऑल देखें तो इसमें एग्जैक्टली ये लोग क्या किया है, ये लोग डिफरेंट टाइप ऑफ जो डेटा है उसके बेसिस में हर एक कंट्री को इंडिविजुअली रैंकिंग किया है और उस रैंकिंग के अनुसार जिसके पास सबसे ज़्यादा पॉइंट है वो सबसे ऊपर, जैसे सबसे ऊपर है आपका यूएस, उसके बाद है चाइना और उसके बाद ही आ जाते हैं इंडिया। पहले ये जो पोजीशन था ये हम लोग अगर देखें कभी जापान को कभी रशिया को मिलता था, मगर प्रेजेंटली रशिया का जो कंडीशन है ये थोड़ा सा पीछे आ गया। रशिया अभी सिक्स पोजीशन में है। तो आप पूछ ही सकते हैं कि भाई रशिया का ऐसा हालत कैसे हो गया, इसके पीछे क्या रीजन है, ये हम लोग आगे जाके डिस्कस करेंगे। On the other side India का जो ये जो पोजीशन है इसको लेके इंडिया के जो मिनिस्टर है वो काफी खुश है। बहुत कोई अपने तरफ से इसको ट्वीट किया है, कोई कोई मोदी जी को बोला है कि वो मोदी जी के वजह से ये पॉसिबल हुआ और हो सकता है कि इन फ्यूचर जाके हम लोग और भी ग्रोथ करें, हम लोग का जो पोजीशन है और भी इम्प्रूव कर सकते हैं, मगर उसके लिए टाइम लगेगा। क्योंकि अगर आप ये रिपोर्ट देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि डिफरेंट कंट्रीज के बीच में जो पॉइंट्स का डिफरेंस है वो कितना है। अब ये पॉइंट्स कैसे कैलकुलेट होता है ये भी मैं आपको आगे जाके बताता हूँ, मगर उससे पहले देखते हैं रशिया को, एग्जैक्टली रशिया का क्या हुआ। पहले हम लोगों को पता था कि भाई रशिया एक बहुत ही बड़ा सुपर पावर है, यूएस से अगर कोई टक्कर लेता है वो है रशिया, और रशिया नो डाउट एक सुपर पावर है। मगर बहुत टाइम से रशिया को आइसोलेटेड किया गया और रशिया का जो करेंसी है वो डिफरेंट जो कंट्रीज है वो लोग अपने तरफ से यूज़ नहीं कर रहे, जिसकी वजह से रशिया का एक बहुत ही मेजर इकोनॉमिक प्रॉब्लम ग्रो किया है। प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें रशिया में बहुत सारा प्रॉब्लम चल रहा है। पहला तो है भाई यूक्रेन का जो प्रॉब्लम, एक टाइम में रशिया यूक्रेन को अटैक कर रहा था, आज के डेट में अगर देखें रशिया का एक ह्यूज अमाउंट ऑफ पार्ट जो है यूक्रेन ने कब्जा लिया है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए रशिया का जो करेंसी है ये हर जगह यूज नहीं हो रहा है, रशिया के ऊपर लोन है, रशिया के पास जो रिसोर्सेस है, मतलब फ्यूचर में अगर कोई रिसोर्स, जैसे कि हम लोग को अगर देखें हम लोग को इंडिया के पास डिफरेंट टाइप ऑफ रिसोर्सेस है और अकॉर्डिंग टू दैट हम लोग प्लान कर रहे हैं। प्रेजेंटली यूएस गवर्नमेंट के तरफ से ये अनाउंस हुआ है कि यूएस के जो स्पेस फोर्स है वो लोग इंडिया में आके सेमीकंडक्टर मिलिट्री फैक्ट्री सेटअप करेगा। तो ऐसा जो स्टेप है ये स्टेप रशिया में हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है। मतलब रशिया का जो रिसोर्सेज है उसको यूज करके आगे जाके उसमें कैसे कंट्री का तरक्की किया जाए, ये जो सोच है ये रशिया को में प्रेजेंटली जो है हम लोग को देखने को कम मिल रहा है, क्योंकि रशिया जो है ये पूरा वार से घिरा हुआ है, इतना साल से यूक्रेन के साथ वार चली जा रहा है। ऑन द अदर साइड ये थमने का नाम ले रहा है, डिफरेंट टाइप ऑफ जो सैंक्शन है रशिया के ऊपर आ गया और इसके वजह से रशिया का जो पोजिशन है ये घट गया है। रशिया अगर ये सब नहीं होता, अगर ये सैंक्शंस नहीं रहता, on the other side Russia अगर फ्री ट्रेड कर पाता दुनिया भर में, ऑन द अदर साइड ये अगर वार नहीं होता तो हो सकता है कि रशिया के पास एक बेटर पोजीशन होता इसी इंडेक्स में, मगर प्रेजेंटली जो कंडीशन है उस हिसाब से रशिया थोड़ा सा पीछे आ गया है। नंबर सिक्स पे अभी रशिया है। तो लुई इंस्टीट्यूट का कहना है कि ये जो इंडो पैसिफिक रीजन है दुनिया में, जो आपका अगर आप वेस्ट से देखें तो इसराइल से स्टार्ट होता है और इधर अगर आप ईस्ट में जाते हैं तो मैक्सिमम आपका ये यूएस तक ही जाएगा। तो ये जो टोटल रीजन है, ये रीजन जो है ये दुनिया में जो इकोनॉमी है इसका one of the major part है।
अगर कोई भी कंट्री अपना ट्रेड के द्वारा अपना रिसोर्सेज को यूज़ करने के बाद इस रीजन पे अगर डोमिनेट कर सकता है तो नो डाउट वो कंट्री जो है वो दुनिया में हमेशा डोमिनेटिंग पोजीशन में रहेगा। वो कंट्री हमेशा दुनिया में कुछ भी होता है मगर वो लोग जो है वो लोग हमेशा आगे रहेगा। उस कंट्री का जो इकोनॉमी है वो और भी ज़्यादा ग्रोथ होगा, कंट्री का भी ग्रोथ होगा। तो ये लुई इंस्टीट्यूट का कहना है। अगर देखें तो ये एग्जैक्टली जेन्युइन बात है। ये जो रीजन है नो डाउट दुनिया का ज़्यादातर जो इकोनॉमिकली ग्रोथ कंट्री है वो इसी रीजन पे रहते हैं और वो लोग हमेशा इसी रीजन को टारगेट करते हैं फॉर अगर आप देखें ट्रेड के लिए या फॉर कोई नया बिजनेस के लिए या फिर जो रिसोर्सेस है वो भी आपको इसी रीजन में मिलता है। तो ये सब सोचने के बाद ही लुई इंस्टीट्यूट ने अपने तरफ से ये कहा है। तो ये सब सुनने के बाद आप पूछ ही सकते हैं कि भाई हम लोग का जो पड़ोसी है वो लोग भी तो भाई इसी रीजन पे आते हैं, तो उन लोगों का एग्जैक्टली क्या स्टेटस है इस रिपोर्ट के अनुसार या फिर वो लोग का रैंकिंग क्या है। तो अगर देखें हम लोग का जो फेवरेट पड़ोसी है पाकिस्तान, पिछला साल उनका रैंकिंग था आपका 15, इस बार एक पॉइंट लुढ़क गया और हो गया उनका जो पोजीशन है वो है आपका 16। मतलब कंट्री का जो प्रॉब्लम है वो बड़ा है एज पर लुई इंस्टीट्यूट। बांग्लादेश है ट्वेंटी पोजीशन, श्रीलंका है ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन और नेपाल है ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन में। तो आप समझ ही सकते हैं कि भाई अगर ये सब कोई है एग्जैक्टली वही सेम इंडो पैसिफिक रीजन में, मगर कंट्री का अगर अंदरूनी कुछ प्रॉब्लम हो at that point of time वो कंट्री ग्रो नहीं कर सकता। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग ये रिपोर्ट को अच्छी तरह से देखें, हम लोग को एक चीज़ और देखने को मिलता है कि अगर कोई कंट्री अच्छी तरह से मेहनत करता है on the other side different type of जो रिसोर्सेज है उस पर मेहनत करता है, या फिर अपना जो लेवल पे अपना जो डिप्लोमेसी है वो अगर इंक्रीज करता है, अपना जो मिलिट्री प्रेजेंस है या फिर मिलिट्री नेटवर्क है वो इंक्रीज करता है, तो आगे जाके वो कंट्री तरक्की कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल इंडिया, अगर हम लोग देखें एक टाइम में जापान जो है, जापान के पास कोई भी न्यूक्लियर पावर नहीं है, on the other side Japan India से आगे रहता था, अभी वो जापान जो है वो इंडिया के पीछे आ गया है। तो नो डाउट इससे यही प्रूफ होता है कि अगर आप मेहनत करोगे तो आप आगे जा सकते हो, अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो आप पीछे भी जा सकते हो। तो ये सब सुनने के बाद आप पूछ ही सकते हो कि भैया इंडिया और अगर थोड़ा आगे जाना चाहते हैं तो इंडिया को किस सेक्टर में ज़्यादा अपना ध्यान देना पड़ेगा। वो है इंडिया का डिफेंस नेटवर्क। मतलब इंडिया को अपना जो मिलिट्री बेस है डिफरेंट लोकेशन में ऑल ओवर द वर्ल्ड, वो अगर इंडिया इंक्रीज करता है, डिफरेंट कंट्रीज के साथ अगर मिलिट्री टाई अप बनाता है, जैसे कि चाइना ने अपने तरफ से बनाया है डिफरेंट लोकेशन में, वो लोग अगर देखें आप डिफरेंट लोकेशन में लोग अपने तरफ से पोर्ट भी लिया है। आज के डेट में अगर देखा जाए इंडिया भी ये काम बहुत पहले से शुरू कर दिया है, मगर जिस लेवल पे चाइना चला गया उस लेवल पे अभी इंडिया नहीं गया है। इसलिए इंडिया जो है, चाइना का एक अलग ही स्ट्रेटजी है जिसमें चाइना क्या करता है, कोई भी कंट्री को पहले लोन दे देता है, जब वो लोन रिपे नहीं कर पाता है at that point of time उन लोग का जो जगह है वो हड़प लेता है। मगर इंडिया कभी ऐसा नहीं करता है। इंडिया अपनी तरफ से अगर कोई भी कंट्री में जाता है at that point of time वो ऑफिशियली अगर वो जगह खरीदता है, उसके बाद वो जाकर मिलिट्री बेस बनाता है। तो डिफरेंट जो स्ट्रैटेजी है वो कंट्री वाइज ये चेंज होता रहता है। हो सकता है कि इंडिया का जो स्ट्रैटेजी है इसमें इंडिया को ग्रो करने में टाइम लगता है, मगर इंडिया कभी भी चाइना का जो स्ट्रैटेजी है कि भाई दूसरा का जगह हड़प लो, उसको हाई इंटरेस्ट पे लोन दो, ये सब इंडिया नहीं करता है। तो जो भी हो ये डिपेंड करते हैं कंट्री के जो लीडर्स है उनका जो वसूल है उनके ऊपर।
ऑन द अदर साइड अगर इंडिया अपने तरफ से जो अपना मिलिट्री नेटवर्क है उस पर काम करता है तो आगे जाके ये जो पोजीशन है इंडिया का या फिर इंडिया का जो रैंकिंग है तो ये ग्रो कर सकते हैं। ऑन द अदर साइड अगर चाइना में कुछ प्रॉब्लम अराइज होता है, चाइना लुढ़क जाता है अपना जो पोजीशन है, या फिर चाइना में जैसा कि हम लोग को पता है इकोनॉमिक प्रॉब्लम हो रहा है, साथ ही साथ जो रियल एस्टेट इशू है, ये सब इशू अगर बढ़ जाता है तो at that point of time ये भी हो सकता है कि चाइना जो अपना पोजीशन है उसमें लुढ़क सकता है, जिसके वजह से इंडिया का आगे जाने का चांसेस है। मगर ये जो चांसेस है ये इंस्टेंट नहीं होता, इसके लिए कुछ साल या फिर कुछ अब चार पाँच साल तो एटलीस्ट लगेगा, डिपेंड करता है कि कैसे कौन कंट्री परफॉर्म करते हैं उसके ऊपर। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P O L को जाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। डिफरेंट टॉपिक में different type of interesting videos आपको वहाँ मिलने वाला है। आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ एक वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है या फिर सबसे इंटरेस्टिंग लगता है, क्योंकि इससे क्या होगा, आपका जो टेस्ट है कि आपको क्या देखना पसंद आता है वो उन तक पहुंचेगा। ऑन द अदर साइड जब वो, वो सेम वीडियो देखेगा तो हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। इसके अलावा भी मैं आपको कहूँगा कि जब भी आप चैनल पर जा रहे हैं सब्सक्राइब बटन में क्लिक कर दीजिए। जब भी सब्सक्राइब बटन में क्लिक करें बगल में ही आपका बेल आइकन मिलेगा, उसमें भी क्लिक कर दीजिए, क्योंकि वीडियोस जो है वो डिफरेंट टाइम में आता है। जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। ऑन द अदर साइड ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक बटन में क्लिक कीजिए। अगर आपको कुछ जानना है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई बैक करूंगा। और यह वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।